नमस्कार दोस्तों, मैं चंदन सिंह CS Technical पर एक बार फिर से आप सभी पेरेंट्स का बेहद स्वागत करता हूं। केंद्रीय विद्यालय स्कूल में Class-1 से लेकर के 12 तक और बाल वाटिका 1 2 3 के लिए जो Registration स्टार्ट होने वाले हैं वो है 1 अप्रैल से। लेकिन उससे पहले आप सभी पेरेंट्स को पता होना चाहिए कि इस साल से जो है क्लास की स्ट्रेंथ में कटौती किया गया है, यानी कि क्लास की स्ट्रेंथ को कम किया गया है केंद्रीय विद्यालय स्कूल में जो भी सेक्शंस वाइज एडमिशन होते हैं। तो आज का वीडियो जो है इसी टॉपिक के रहने वाला है। अगर आप अपने बच्चे का दाखिला बाल वाटिका 1 2 3 में कराने वाले हो, चाहे Class-1 से लेकर के 12 में कराने वाले हो, तो आपको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कितनी सीटें कम हुई हैं, पिछले साल कितना था और इस साल कितना था। तो जिन्होंने अभी तक CS Technical को Subscribe नहीं किया कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से आपको वो सारी जानकारी मिलेगी जिससे कि आप अपने बच्चे का दाखिला केंद्रीय विद्यालय स्कूल में बहुत ही आसानी से करा पाएंगे। ठीक है, और साथ ही साथ सोशल मीडिया के लिंक्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां पे भी मुझे फॉलो करके आप अपने सवाल मुझसे पूछ सकते हैं या आप टाइम टाइम पे अपडेट भी रख सकते हैं। तो चलिए अभी मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूं। सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको पुराना और नया दोनों का कंपैरिजन करके दिखाऊंगा। ये सेशन 2023-24 का है और ये 24-25 का इस साल वाला है गाइडलाइन का, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आरटी कोटे के लिए ऑलरेडी जैसा मैंने आज सुबह वीडियो बनाया था, पहले थी 10 सीटें, लेकिन अब हो गई यहाँ पर 8 सीटें। उसी तरह से यहाँ पर एससी के लिए 6 सीटें हो गई हैं और यहाँ पर थी 5 सीटें हो गई हैं अभी, ठीक है। और पहले थी एसटी के लिए 3 सीटें, अब हो गई यहाँ पर 2 सीटें, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे ओबीसी एनसीएल के लिए पहले 27% सीटें थी और इसमें 11 सीटें आते थे, लेकिन अभी 27% ही है, लेकिन अभी 8 सीटें हो गई हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको ये वाली लाइन पढ़नी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है the reservation norm shall be applicable within approve class strength 40 students per section, ठीक है। ये पिछले साल का था, ये जो था, लेकिन इस साल इसको चेंज किया गया है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है the, the reservation norm shall be applicable within approve class strength 32 students per section, यानी कि ये 32 सीटें अभी पर सेक्शन के हिसाब से कर दिया गया है इस साल से, ठीक है। उसके बाद और जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर देखिए सेम अगर आप यहाँ चेक करते हैं तो यहाँ देखिए 40 सीट्स लिखे हुए, आउट ऑफ 40 सीट्स में से ये 10 सीटें जो होती है आरटी कोटे के लिए जाती हैं, लेकिन यहाँ पर देखेंगे आप आउट ऑफ 32 सीट्स जो है 8 ही सीटें जाएंगी आरटी कोटे के लिए, देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। तो इससे ये क्लियर हो जाता है कि अब जो है जो फ्रेश एडमिशन होंगे उसके लिए अब जो है 32 सीटों पे ही एडमिशन होंगे, चाहे आप किसी भी कैटेगरी कोटा से एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हो। इसके बाद एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है एसजीसी कोटा, लेकिन इस वाले में जो नई वाली गाइडलाइन है इसके अंदर यहाँ एसजीसी कोटा अब मेंशन नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि ये मान के चलिए कि इस साल से जो है एसजीसी कोटे से हो सकता है एडमिशन नहीं होंगे, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। मैं जल्दी इस टॉपिक पे वीडियो लेकर के आऊँगा और आपको बताऊँगा कि एसजीसी कोटे से एडमिशन होंगे कि नहीं होंगे स्कूल से कंफर्म करने के बाद। एक और बात कि जो पहले डीए कोटा होता था, यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ डीए लॉटरी, अब उसको चेंज करके उसका नाम जो है ये कर दिया गया all C W S N lotteries. C W S N का मतलब हो गया चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स। पहले था डीए यानी डिफरेंटली एबल्ड होता था, लेकिन अभी जो है इसको के नाम से अभी कर दिया गया है। इसके बाद एक और चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर देख सकते हैं ये भी नए सेशन का है और सॉरी ये पुराने सेशन का है और ये नए सेशन का है। इसमें देखिए पहले जो है क्लास स्ट्रेंथ 40 होता था यहाँ पर, लेकिन अभी इसको यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 32 कर दिया गया है फ्रेश एडमिशन के लिए। पहले यहाँ पर 45 सीटों पे अप टू 45 सीट्स पे एडमिशन हो जाते थे, लेकिन अभी यहाँ पर 40 कर दिया गया और 45 फॉर ऑल अदर क्लासेस, यानी कि जो फर्स्ट क्लास के लिए अप टू 40 हो सकता है मैक्सिमम, और जो अदर क्लासेस हैं उसके लिए जो है मैक्सिमम 45 ही हो सकते हैं अदर क्लासेस के लिए। और ये धीरे धीरे जो है चेंज होता चला जाएगा आगे के हिसाब से। मान लीजिए कि जिन बच्चों का इस साल Class-1 में एडमिशन होगा 32 बच्चों का, तो क्लास सेकंड में जब जाएंगे ये बच्चे तो मैक्सिमम जो है ट्रांसफरेबल जॉब वाले जो पेरेंट्स ट्रांसफ़र लेकर के आएंगे तो 32 प्लस ट्रांसफ़र वाले बच्चे मिलाकर के 40 तक जा सकते हैं। ऐसा ये स्टेप इसलिए लिया गया है क्योंकि बहुत बार ऐसा होता था कि फ्रेश एडमिशन में 40 बच्चों के एडमिशन हो जाते थे, लेकिन उसके बाद क्या होता था कि ट्रांसफ़र लेकर के बहुत सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को आ जाते थे, तो क्लास की स्ट्रेंथ से ज़्यादा बच्चे हर क्लास में हो जाते थे। लेकिन जो KVS का एक स्टैंडर्ड है कि 40 बच्चों को ये क्लास में रख सकते हैं, इसलिए जो है ये स्टेप लिया गया है केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा कि अब फ्रेश जो एडमिशन होंगे उसमें जो है 32 ही बच्चों के एडमिशन होंगे। मतलब एक जो है स्टैंडर्ड एक क्लास का स्ट्रेंथ है वो 40 हो सकता है। यहाँ पर लिखा हुआ है up to 40 for Class-1 and other के लिए 45, ये लिखा हुआ है मैक्सिमम। ये जो 45 लिखा हुआ है ये आगे जाकर के ये भी 40 में ही कन्वर्ट हो जाएगा आगे आने वाले कुछ सालों के अंदर। इस बात का आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बहुत सारे पेरेंट्स इसको लेकर के डाउट में थे कि क्लास की स्ट्रेंथ कम कर दी गई है, ज़्यादा कर दी गई है कोटा एंड कैटेगरी के लिए। तो ये एक वीडियो मैंने बना करके आप लोगों के साथ शेयर किया। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि इस साल जो फ्रेश एडमिशन होंगे वो होंगे 32 सीटों पर, यानी कि एक सेक्शन में बत्तीस ही बच्चों के एडमिशन होंगे। ये जो एडमिशन है ये फ्रेश एडमिशन, यानी कि किसी क्लास में जैसे फ्रेश एडमिशन होते हैं, जैसे अभी इसमें होंगे, उसके अलावा बाल वाटिका 3 में भी अभी फ्रेश एडमिशन होंगे, तो उसमें भी जो है 32 ही सीटों पे एडमिशन होंगे। बाकी जो क्लास 2 से लेकर के आगे की क्लासेस है उसके लिए जो है आपको जो है Vacancy होने पर आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि जितनी बातें मैंने आज की इस वीडियो में समझाई हैं समझ में आ गई होंगी। एक बार दोबारा से बताना चाहूँगा कि अब जो फ्रेश एडमिशन होंगे किसी भी क्लास में उसके लिए 32 ही सीटों पर एडमिशन होंगे।
बाकी जो बचे हुई सीटें होंगे उस पर एडमिशन नहीं होंगे, ठीक है। क्लास स्ट्रेंथ वैसे 40 ही रहेगा, लेकिन जो फ्रेश एडमिशन होंगे वो सिर्फ और सिर्फ मात्र 32 सीटों पे होंगे। चाहे आप किसी भी कोटा कैटेगरी के थ्रू आ रहे हो एडमिशन के लिए, 32 ही बच्चों के एडमिशन हो पाएंगे फ्रेश, ठीक है। ये KVS के नई गाइडलाइन के अकॉर्डिंग मैं आप सभी पेरेंट्स को बता रहा हूँ, ठीक है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। बाकी आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक व्हाट्सअप पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।